बयान इक्कीस। सिद्धनाथ योगी ने कहना शुरू किया। पहले इस खोल का दरवाज़ा खोल में इसके अंदर पहुँचा और पहाड़ी के ऊपर एक दर्रे में बेचारी Chandrakanta को बेबस पड़े हुए देखा। अपने गुरु से मैंने सुना था कि इस खो में कई छोटे छोटे बाग हैं जिसका रास्ता उस चश्मे में से जाता है जो खो में अंदर बह रहा है। खो के अंदर आने पर आप लोगों ने भी उसको ज़रूर देखा होगा, क्योंकि खो में उस चश्मे की खूबसूरती भी देखने के काबिल है। सिद्धनाथ की इस बात को सुनकर सभी ने हाँ हाँ कहकर सिर हिलाया। इसके बाद सिद्धनाथ योगी कहने लगे, मैं लंगोटी बांधकर चश्मे के अंदर उतर गया और इधर से उधर और उधर से इधर घूमने लगा। यकायक पूरब तरफ़ जल के अंदर एक छोटा सा दरवाज़ा मालूम हुआ। गोता लगाकर उसके अंदर घुसा। आठ दस हाथ तक बराबर जल मिला। इसके बाद धीरे धीरे जल कम होने लगा। यहाँ तक कि कमर तक जल हुआ। तब मालूम पड़ा कि ये कोई सुरंग है जिसमें चढ़ाई के तौर पर ऊँचे की तरफ़ चला जा रहा हूँ। आधा घंटा चलने के बाद मैंने अपने को इस बाग में पश्चिम और उत्तर के कोण में पाया और घूमता फिरता इस कमरे में पहुँचा। फिर हाथ से इशारा करके कहा, ये देखिए, दीवार में जो अलमारी है, असल में वो अलमारी नहीं, दरवाज़ा है। लात मारने से खुल जाता है। मैंने लात मारकर ये दरवाज़ा खोला और इसके अंदर घुसा। भीतर बिल्कुल अंधकार था। लगभग दो कोस कदम जाने के बाद दीवार मिली। इसी तरह यहाँ भी लात मारकर दरवाज़ा खोला और ठीक उसी जगह पहुँचा जहाँ कुमारी Chandrakanta और चपला बेबस पड़ी रो रही थी। मेरे बगल से ही एक दूसरा रास्ता उस चुनारगढ़ वाले तिलिस्म का गया था, जिसके एक टुकड़े को कुमार ने तोड़ा है। मुझे देखते ही ये दोनों घबरा गई। मैंने कहा, मैं तुम दोनों को छुड़ाने आया हूँ। ये कहकर जिस राह में से गया था, उसी राह में कुमारी Chandrakanta और चपला को साथ लेकर बाग में लौट आया। इतना हाल, इतनी कैफियत, इतना रास्ता तो मैं जानता था, इससे ज़्यादा इस खो का हाल मुझे कुछ नहीं मालूम था। कुमारी और चपला को खो के बाहर कर देना या घर पहुँचा देना मेरे लिए कोई बड़ी बात न थी, मगर मुझको ये मंजूर था कि ये छोटा सा तिलिस्म कुमारी के हाथ से टूटे और यहाँ का माल असबाब इनके हाथ लगे। मैं क्या सभी को इस बात को जानते होंगे और सबों को यकीन होगा कि कुमारी Chandrakanta को इस कैद से छुड़ाने के लिए कुमार चुनारगढ़ वाले तिलिस्म को तोड़ रहे हैं। माल खजाने की इनको लालच ना थी। अगर मैं कुमारी को यहाँ से निकाल कर आपके पास पहुँचा देता तो कुमार उस तिलिस्म को तोड़ना बंद कर देते और वहाँ का खजाना भी यूँ ही रह जाता। मैं आप लोगों की बढ़ती चाहने वाला हूँ। मुझे ये कब मंजूर हो सकता था कि इतना माल असबाब दरबार जाए और कुमार या कुमारी को ना मिले? मैंने अपने जी का हाल कुमारी और चपला से कहा और ये भी कहा कि अगर मेरी बात ना मानोगी तो तुम्हें इसी बाग में छोड़कर मैं चला जाऊँगा। आखिर लाचार होकर कुमारी ने मेरी बात मंजूर की और कसम खाई कि मेरे कहने के खिलाफ कोई काम न करेगी। मुझे ये तो मालूम ही न था कि यहाँ का माल असबाब क्यों कर हाथ लगेगा और इस खजाने की ताली कहाँ है।
मगर ये यकीन हो गया था कि कुमारी ज़रूर इस तिलिस्म की मालिक होगी। इसी फिक्र में दो रोज तक परेशान रहा। इस बागीचों की हालत बिल्कुल खराब थी, मगर दो चार फलों के पेड़ ऐसे थे कि हम तीनों को तकलीफ़ ना पड़ी। तीसरे दिन पूर्णिमा थी। मैं उस बावड़ी के किनारे बैठा कुछ सोच रहा था। कुमारी और चपला इधर उधर टहल रही थी। इतने में चपला दौड़ी हुई मेरे पास आई और बोली, जल्दी चलिए, इस बाग में एक ताज्जुब की बात दिखाई पड़ी है। मैं सुनते ही खड़ा हुआ और चपला के साथ वहाँ गया, जहाँ कुमारी Chandrakanta पूरब की दीवार तले बैठी और गौर से कुछ देख रही थी। मुझे देखते ही कुमारी ने कहा, बाबा जी देखिए, इस दीवार की जड़ में एक सुराख है, जिसमें से सफ़ेद रंग की बड़ी बड़ी चींटियाँ निकल रही हैं। ये क्या मामला है? मैंने अपने उस्ताद से सुना था कि सफ़ेद चींटियाँ जहाँ नज़र पड़े, समझना कि वहाँ ज़रूर कोई खजाना या खजाने की ताली है। ये ख्याल करके मैंने अपनी कमर से खंजर निकाल कुमारी के हाथ में दिया और कहा कि तुम इस ज़मीन को खोदो। अस्तु मेरे कहे मुताबिक कुमारी ने उस ज़मीन को खोदा। हाथ ही भर के बाद कांच की छोटी सी हांडी निकली जिसका मुँह बंद था। कुमारी के ही हाथ से मैंने वो हांडी तुड़वाई। उसके भीतर किसी किस्म का तेल भरा हुआ था जो हांडी टूटते ही बह गया और ताली का एक गुच्छा उसके अंदर से मिला, जिसे पाकर मैं बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन कुमारी Chandrakanta के हाथ में ताली का गुच्छा देकर मैंने कहा, चारों तरफ़ घूम घूम कर देखो, जहाँ ताला नज़र पड़े, इस तालियों में से किसी ताली को लगाकर खोलो, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। मुख्तसर ही मैं बयान करके इस बात को ख़त्म करता हूँ। उस गुच्छे में तीस तालियाँ थी। कई दिनों में खोज कर हम लोगों ने तीसों ताले खोले। तीन दरवाजे तो ऐसे मिले जिससे ऊपर ऊपर से ही हम तिलिस्म से बाहर हो जाएँ। चार बाग और तेईस कोठरियाँ असबाब और खजानों की निकली, जिसमें हर एक किस्म का अमीर का सामान और बेहद खजाना मौजूद था। जब ऊपर ही ऊपर तिलिस्म से बाहर हो जाने का रास्ता मिला, तब मैं अपने घर गया और कई लौंडियों और ज़रूरी चीज़ें कुमारी के वास्ते लेकर फिर यहाँ आया। कई दिनों में यहाँ के सब ताले खोले गए। तब तक यहाँ रहते रहते कुमारी की तबीयत घबरा गई। मुझसे कई दफ़ा उन्होंने कहा, मैं इस तिलिस्म के बाहर घूमना फिरना चाहती हूँ। और बहुत जिद करने पर मैंने इस बात को मंजूर किया। अपनी कारीगरी से इन लोगों की सूरत बदली और दो तीन घोड़े भी ला दिए, जिन पर सवार होकर ये लोग कभी कभी तिलिस्म के बाहर घूमने जा सकती थी। इस बात की ताकीब कर दी थी कि अपने को छिपाए रहें, जिससे कोई पहचान न पाए। इन्होंने भी मेरी बात पूरे तौर पर मानी और जहाँ तक हो सका अपने को छिपाया। इस बीच में धीरे धीरे इन बागों की भी दुरुस्ती की गई। कौन वीरेंद्र सिंह ने उस तिलिस्म का खजाना हासिल किया और यहाँ का माल असबाब जो कुछ छिपा था कुमारी को मिल गया। फिर जयसिंह की तरफ़ देखकर कहा, आज तक ये कुमारी Chandrakanta मेरी लड़की या मालिक थी। अब आपकी जमा आपके हवाले करता हूँ। महाराज शिवदत्त की रानी पर रहम खाकर कुमारी ने उन दोनों को छोड़ दिया और इस बात की कसम खिला दी कि कुमार से किसी तरह की दुश्मनी न रखें।
मगर उस दुष्ट ने न माना। पुराने साथियों से मुलाकात होने पर बदमाशी पर कमर बांधी और कुमार के पीछे लश्कर की तबाही करने लगा। आखिर लाचार होकर मैंने गिरफ़्तार किया और इस खो में उसी ठिकाने पर लाया जहाँ कुमार ने उसे कैद करके डाल दिया था। अब जो कुछ आपको पूछना हो पूछिए, मैं सब हाल कह आप लोगों की शंका मिटाऊँगा। तो सुरेंद्र सिंह ने कहा, पूछने की बातें तो बहुत थी, मगर इस वक्त इतनी खुशी हो रही है कि तमाम बातें भूल गया हूँ। क्या पूछूँ? खैर, फिर किसी वक्त पूछ लूँगा। पर हाँ, कुमारी की मदद आपने क्यों की? तो जैसी भी बोले हाँ यही सवाल मेरा भी है, क्योंकि आपका हाल जब तक नहीं मालूम होता, तबीयत की घबराहट नहीं मिटती। इस पर आप कई दफ़ा कह चुके हैं कि मैं योगी महात्मा नहीं हूँ। ये सुनकर हम लोग भी घबरा रहे हैं कि अगर आप वो नहीं हैं जो सूरत से ज़ाहिर है तो फिर कौन है? बाबा जी ने जवाब दिया, खैर, ये भी मालूम हो जाएगा। फिर जैसी कुमारी Chandrakanta की तरफ़ देखकर बोले, बेटी, क्या तुम नहीं जानती कि ये योगी कौन है? तो Chandrakanta ने हाथ जोड़कर कहा, मैं तो सब कुछ जानती हूँ, मगर कैसे कहूँ? इन्होंने तो मुझसे सख्त कसम खिला दी है, इसी से मैं कुछ भी नहीं कह सकती। तो बाबा जी ने कहा, आप जल्दी क्यों करते हैं? अभी थोड़ी देर में मेरा हाल भी आपको मालूम हो जाएगा। पहले चलकर उन चीज़ों को तो देखिए जो कुमारी Chandrakanta को इस तिलिस्म में मिली है। तब जैसी ने कहा, जैसी आपकी मर्ज़ी। बाबा जी उसी वक्त उठ खड़े हुए और सभी को साथ ले दूसरे बाग की तरफ़ चले।